हम थोड़ा प्याज खा लेते हैं। गुरुजी बोले कोई बाद भाद भी चलेगा। प्याज खृत में पईदा होता है। थोड़ा थोड़ा आवश प्रुतिका होता है। इसलिए अच्छे जिद्वार, अच्छे ध्रामर, अच्छे संत उसे भी देते हैं। बना लेगे सिशितु। चेरा बोला गुरुजी रोज थोड़ी खाते हैं। कभी-कभी खानेते हैं। देखो रोज आप काम करो, भरखाने बाशिए। उसमें एकना अभ़न गई हैं। कभी-कभी बहुत बढ़े दोश है। तो गुरुजी बोला गुरुजी रोज थोड़ी कभी-कभी खानेते हैं। चेरा बोला गुरुजी रोज नहीं कभी-कभी थोड़ी। बोले कम हो। कहने लगे दिव चोड़ी चपाने करीकराई नहीं। अब बहला बताओ एको छोटे से प्याज में कितने बड़े अभणोशी पढ़े हैं। गुरुजी बोले एको सब नहीं जड़ता है। लेकि गुरुज शांदी पर महाकाल भगवार की दिव उपासकु राम मर्देवता। जिनकी पाथ साला ने स्वयव दोनों की रात भगवाल कुष शिच्छा अधर कर रहे हैं। शुनाबा प्रापड़ भी आया है। दोनों की परम मित्ता होंगा। मित्ता कोई इतना छोटा रिष्टा नहीं होता है। पर शिर्मानाज जब जीने चाहा तो मुठ बना लिया। जब जीने नहीं चाहा तो मुठ शिप्वी मतलम नहीं। वो शाविज ने राप्चे स्वानस में तहाँ, ओमित में जुखारी, जेहो जिनमित दुख, ओमित में जुखारी, उस मोटरी में कुछ इच्चे में बदिलने, भगवार में उच्चने के एक एक दाने को पढ़ा साथ, और भगवार को ऐसा अभगत हुआ, कि एक चला जो चबाएगा, वो दरित्र हो जाएगा। तो सुख भगवार में उच्चला एक परिया पिर्जों के तो पाद दी, गुरु माता को देथी, एक दिन घर में इनम नहीं रहा, तो गुरु शांदी पर महराज की, अर्धान में, मारेक गर्यां की गुरु माता ने, बगवार में शुको बोला काणा, घर में इधर में नहीं, गुरु देव कारिवादित है, बोजर कारिवादित है, बगवार बोले चिता नहीं करो माता, मैं जंगर जंगर पहुंद, सारी समिधाय दोट कर लाएगा, एक चल दिया, सुदावा बोजे बया, मुझे भी दिय सुदावा प्रापणा चल दिया, गुर्माता ने बुचाई, लोट कर आएगा, तो गुर्माता ने वही चल दिया, जो कणया ने गुर्माता को दिये थी, जिसके एक एक इंताने पर, महाल करुता का अधि दोभाविता भी था था, इचनों को जुपाएगा भू दरिदर ह जब तुम दोड़ों को भूख लग लाए तो मिल्धूर प्रच्वाने